नमस्कार दोस्तों, मैं satnamsingh आपका एक बार फिर से अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि advocate और lawyer में क्या अंतर होता है। lawyer वह व्यक्ति होता है जिसके पास लॉ की डिग्री होती है, लेकिन उसके पास केस लड़ने की अनुमति नहीं होती। तो उसके बाद लॉ की डिग्री प्राप्त करने के बाद उसको बीसीआई की परीक्षा देनी पड़ती है और बीसीआई का लाइसेंस प्राप्त करना होता है। फिर उसके बाद वह advocate बन जाता है। अब आप समझ गए होंगे कि advocate kya hota h, यानी कि advocate के पास बीसीआई का लाइसेंस होता है और वह वकालतनामा के अनुसार किसी भी भारत के कोर्ट में केस लड़ सकता है। तो दोस्तों, आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और हाँ, नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।